Hello my dear student, today we are talking about this pulley problem. Problem है क्या दे रखा अपन को, consider the pulley and the string are light, all the surfaces are frictionless. यहाँ पर पूरी सरफेस क्या दे रखी है अपन, फ्रिक्शनलेस दे रखी है। The tension in the string क्या होगा, ये जो स्ट्रिंग है ना इसमें टेंशन कितना होगा अपन को फाइंड करना है, ठीक है। तो 100% गारंटी आपको Problem समझ में आएगी, पूरा वीडियो जरूर देखना। देखते हैं अब देखो यहाँ पर अपन को स्ट्रिंग दे रखी है, यहाँ पर स्ट्रिंग में ब्लॉक लटका हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर कुछ तो टेंशन क्रिएट किया होगा इसने। तो अपन लेट कर ले, एज्यूम कर लेते हैं यहाँ पर टेंशन टी है, एज्यूम कर लिया, ठीक है। अब देखो एक ही स्ट्रिंग में टेंशन हमेशा सेम होता है, देखो ये सेम स्ट्रिंग है, तो यहाँ पर मैं देखो ये देखो टेंशन हमेशा पॉइंट से अवे होता है। देखो इस पॉइंट पर मेरे को टेंशन बताना है तो मैं क्या करूंगा, पॉइंट से अवे डायरेक्शन बनाऊंगा। अब इस पॉइंट पर बताना है, इसका मतलब इससे पॉइंट से अवे डायरेक्शन बताऊंगा, ठीक है ना। अब देखो इस पॉइंट पर बताना है तो पॉइंट से अवे, ठीक है ना। अब देखो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, देखो सिंपली इस ब्लॉक की बात करूँ तो इस ब्लॉक पर क्या हो रहा है, फ्री बॉडी डायग्राम इसका बनाऊँ तो देखो सिंपली क्या होगा, देखो मैंने इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाया वन के जी का, ये जो वन के जी ब्लॉक है ना यहाँ पर लटका हुआ है, ठीक है। इस पर टेंशन ऊपर क्यों लग रहा है, ठीक है। अब देखो सिंपली अपन बात करें यहाँ पर टेंशन, देखो इसका मोशन किस डायरेक्शन में होगा, ये श्योर है कि मोशन इसका वर्टिकल हो रहा है, तो वर्टिकल में जो भी फोर्सेस है वही इंक्लूड करूंगा मैं, ठीक है। तो एक टेंशन लग रहा है और एक नीचे की ओर एक इसका वेट है एम जी, ठीक है ना, दो ही फोर्सेस लग रहे हैं, एफबीडी बना लिया। अब देखो इसकी बात करूं तो यहाँ पर देखो इसने टेंशन टी क्रिएट किया, सेम स्ट्रिंग में टेंशन सेम, ठीक है। तो अब देखो इसका मोशन किस डायरेक्शन में होगा, जिस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है उसी डायरेक्शन में अपन क्या करते हैं, फोर्स इंक्लूड करते हैं, ठीक है। तो मेरे को पता है कि इसका मोशन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो रहा है, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल हो रहा है, तो मैं केवल हॉरिजॉन्टल में जो भी फोर्सेस लग रहे हैं उन्हीं को इंक्लूड करूंगा, क्योंकि वही मोशन को इफेक्ट करेंगे, ठीक है ना। तो अपन सिंपली देखो यहाँ पर वन के जी का है, तो यहाँ पर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बना रहा हूँ इसका, देखिए सिंपली इस तरह से हो जाएगा, ये वन के जी हो गया अपना, ठीक है। इस डायरेक्शन में एक टेंशन लग रहा है, इसके अलावा इस पर कोई हॉरिजॉन्टल फोर्स नहीं है, क्योंकि फ्रिक्शन है नहीं, इस फ्रिक्शन लेस है, ठीक है ना। इसका मतलब एक ही फोर्स लग रहा है टेंशन, जो कि इसको मोशन करवाएगा, ठीक है। अपन एज्यूम कर लेते हैं इसका एक्सेलेरेशन अपन ने लेट कर लिया ए वन है, इसका अपन एक्सेलेरेशन लेट कर लिया ए टू है, ठीक है ना। अब मुझे भी पता है एक्सेलेरेशन सेम ही आएगा, ठीक है। अब अपन ऐसी लेट कर रहे हैं, एज्यूम किया ए वन और ए टू और सेम आएगा, मेरे को पता है, क्योंकि ये थोड़ी नीचे जाएगी तो ये इस तरीके से सेम होगा दोनों का एक्सेलेरेशन, तो ठीक है। अब हम फाइंड करके देखते हैं। अब देखो सिंपली इसकी मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, देखो मैंने लेट किया इसका डाउनवर्ड में है एक्सेलेरेशन, डाउनवर्ड में लेट किया, इसका मतलब क्या हुआ, इसका जो वेट है ना एम जी, वो एम जी ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है तभी तो एक्सेलेरेशन डाउनवर्ड में हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर इक्वेशन लिखूंगा सिंपली इसकी, यहाँ पर देखो ये हो गया एम जी माइनस का इसका टेंशन, तो नेट फोर्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, मास इंटू एक्सेलेरेशन, इसका मास वन के जी है और एक्सेलेरेशन अपन ने लेट कर लिया ए टू है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर अपना फर्स्ट इक्वेशन आ गया, सेकंड इक्वेशन यहाँ से प्रोड्यूस करेंगे। देखो ये जो इसकी बात करूँ इस वन के जी ब्लॉक की, तो यहाँ पर देखो टेंशन इस डायरेक्शन में और एक्सेलेरेशन अपन ने एज्यूम किया यहाँ पर ए वन है, ठीक है। तो अपन इसकी इक्वेशन कैसे लिखेंगे, force equal to mass into acceleration, तो उस पर नेट फोर्स क्या है, केवल एक ही फोर्स है इस डायरेक्शन में, टेंशन है, ठीक है। तो net force equal to mass, इसका मास क्या है वन के जी है और एक्सेलेरेशन अपन ने लेट किया यहाँ पर ए वन है, ठीक है। तो अपन ने देखो सेकंड इक्वेशन आ गई अपन के पास। अब अपन सिंपली बात करें तो एक टेंशन है, एक ए वन है, एक ए टू है, तीन वेरिएबल आ गए अपन के पास, टेंशन, ए वन और ए टू, तीन वेरिएबल है, अपन के पास इक्वेशन दो ही आई है, तो एक और इक्वेशन प्रोड्यूस करेंगे यहाँ से। अब देखो आप एक कंसेप्ट जानते होंगे, देखो work done by internal force क्या होता है, जीरो होता है। देखो वर्क डन, यहाँ पर टेंशन क्या है, टेंशन एक इंटरनल फोर्स है। देखो work done by internal force क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है ना। अब देखो मैंने टी डॉट ए लिखा, क्यों लिखा है, क्योंकि देखो यहाँ पर ये टेंशन है, टेंशन क्या है, ये पूरा एक सिस्टम है, टेंशन एक इंटरनल फोर्स है सिस्टम का, ठीक है। तो यहाँ पर टी डॉट ए कैसे आया, क्योंकि अपन को पता है work done by internal force क्या है, जीरो। यहीं से कंसेप्ट ये प्रोड्यूस हुआ, ये कंसेप्ट यहीं से आया, इसी से, ठीक है ना। इसको क्या किया, टेंशन कांस्टेंट है स्ट्रिंग में, ठीक है, सिंपली इसको डिफरेंशिएट किया गया, इसको डिफरेंशिएट किया तो अपना क्या आया, कंसेप्ट आया टी डॉट वी, वेलोसिटी आ गया, टाइम के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया, ठीक है। अब इसको वेलोसिटी को टाइम के रेस्पेक्ट में फिर डिफरेंशिएट किया तो यहाँ से अपना एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो गया, ठीक है। तो अपन के पास एक कंसेप्ट आता है T dot A equal to zero. ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर Pulley Problem में सॉल्व करने के लिए काम में आता है, ठीक है। तो किस तरह से कंसेप्ट लगाते हैं, देखो सिंपली जो भी ब्लॉक है ना उस पर कंसेप्ट लगेगा, एक ब्लॉक ये है, एक ब्लॉक ये है, दोनों पर लगा देंगे, जितने भी ब्लॉक है उस पर सब पर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं सिंपली बात करूं तो यहाँ पर देखो इस पर टेंशन अपर डायरेक्शन में, एक्सेलरेशन डाउनवर्ड में, इसका मतलब दोनों आपस में क्या ऑपोजिट है, तो ऑपोजिट है तो मैं साइन नेगेटिव लेंगे, तो यहाँ पर सिंपली हो जाएगा माइनस का टी डॉट ए टू। ये नेगेटिव क्यों लिया, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या होता है, वेक्टर प्रोडक्ट है और अपन जाते हैं vector product T A cos theta होता है, और यहाँ पर दोनों ऑपोजिट है, इसका मतलब 180 डिग्री है और कॉस 180 माइनस का 1 होता है, इसलिए अपन माइनस का टी ए आता है तो नेगेटिव लिया मैंने साइन, ठीक है। और अपन बात करते हैं सिंपली इस ब्लॉक की, तो वन के जी का ब्लॉक है, देखो टेंशन इस डायरेक्शन में और एक्सेलरेशन भी सेम डायरेक्शन में, दोनों की डायरेक्शन सेम है, तो कोस जीरो और कोस जीरो वन हो जाएगा, तो यहाँ पर सिंपली पॉजिटिव का आ जाएगा। तो सिंपली मैं पॉजिटिव लिख रहा हूँ, यहाँ पर पॉजिटिव का आ जाएगा अपना टी डॉट ए वन, ठीक है ना। अब देखो sigma of T dot A equal to zero है सिंपली, ठीक है ना। जितने भी ब्लॉक है सब पर लगा दो, ठीक है, लगा दिया मैंने। अब सिंपली क्या करेंगे, टेंशन कॉमन लेके अपन जीरो में कर दें। देखो टेंशन कॉमन ले लिया, माइनस का ए टू आ गया, प्लस का ए वन आ गया, और ये चीज जीरो होगी मेरे सिंपली, ठीक है। तो टेंशन जीरो में चला जाएगा। यहाँ से मेरे कंसेप्ट आया, यहाँ पर A one equal to A two आया, मैंने आपको पहले ही बता दिया यहाँ पर simply A one equal to A two ही आएगा, ठीक है, क्योंकि अपन को सिंपली दिख रहा है। देखो ये स्ट्रिंग थोड़ी एक्स नीचे गई तो ये भी एक्स खिसके गई, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट सेम ही होगा ना, क्योंकि सेम स्ट्रिंग है। देखो इस साइड एक्स गया तो ये भी नीचे एक्स जाएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पर एक्सेलरेशन इक्वल आ गया, ठीक है। और अपना एक्सेलरेशन यहाँ पर इक्वल आ गया तो सिंपली अपन क्या करें, यहाँ पर देखो ए वन और ए टू इक्वल आ गया, इसका मतलब मैं क्या कर सकता हूँ, सेकंड और फर्स्ट इक्वेशन को दोनों इक्वल कर दूं, क्योंकि यहाँ पर ए वन है और ए टू है, वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, दोनों को इक्वल कर देता हूँ, ठीक है। तो सिंपली मैं यहाँ पर इक्वल कर रहा हूँ, यहाँ पर आ जाएगा जी माइनस का टी इक्वल टू टी, ठीक है ना। तो यहाँ पर सिंपली हो जाएगा जी माइनस का टी इक्वल टू टी, यहाँ से टी उस साइड चला जाएगा तो सिंपली क्या हो जाएगा मेरा g equal to two T हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से टेंशन की वैल्यू क्या आएगी मेरे पास, टेंशन की वैल्यू आ जाएगी जी बाई टू न्यूटन, ठीक है ना। जी बाई टू कैसे, देखो यहाँ पर सिंपली बात करें जी बाई टू का मतलब यहाँ पर टेन वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पर फाइव न्यूटन आ जाएगा, ठीक है। तो टेंशन की वैल्यू क्या आई, फाइव न्यूटन। तो अपन देख सकते हैं यहाँ पर देखो फाइव न्यूटन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको एक और मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, देखो मैं सिस्टम की बात करूं तो यहाँ पर देखो इसने क्या किया, अपन को स्ट्रिंग का टेंशन पूछ लिया, इसलिए अपन थोड़ा मेथड दूसरा लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि अपन को तो इंटरनल फोर्स है टेंशन वो फाइंड करना है। अपन एक्सेलरेशन इसका फाइंड कर सकते हैं, किस तरह से करें, यदि इसका एक्सेलरेशन पूछा होता ना कि वन के जी का एक्सेलरेशन क्या है, तो अपन सिंपली फाइंड करते हैं नेट फोर्स, सिस्टम पर नेट फोर्स क्या लग रहा है, एक ही फोर्स है एक्सटर्नल जो उसको मोशन करवा रहा है वो है इसका वेट वन जी, ठीक है ना, net force equal to mass into acceleration. तो इस पर क्या है, यहाँ पर एक ही फोर्स है वन जी, ठीक है, तो सिंपली क्या हो जाएगा net force one G equal to mass, total mass क्या है वन के जी और वन के जी टू के जी दोनों का मोशन हो रहा है, ठीक है, तो सिंपली हो जाएगा वन के जी यहाँ पर टू के जी आ जाएगा, मास इंटू एक्सेलरेशन यहाँ पर ए आ जाएगा, सिंपली यहाँ पर एक्सेलरेशन आ जाएगा अपना जी बाई टू, ठीक है, तो अपना एक्सेलरेशन क्या आ गया यहाँ पे जी बाई टू आ गया, ठीक है। तो सिंपली आप यहाँ पर देखो जी बाई टू पुट करके देखो जी बाई टू जी ये कैंसिल हो गया, आगे जीरो कर देगा वापस में, ठीक है ना। और इस तरह से देखो अपन यहाँ फाइंड कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखो जी बाई टू आया अपना सिंपली, देखो यहाँ पर जी बाई टू एक्सेलरेशन रखो, यहाँ पर जी बाई टू रखो, टेंशन की वैल्यू जी बाई टू आ रही है वापस, ठीक है, तो सेम आ गया अपना आंसर तो, ठीक है ना, यहाँ से भी आ गया जी बाई टू यहाँ पर रखो, सेम आएगा यहाँ पर एक्सेलरेशन की वैल्यू भी, ठीक है ना। इसका मतलब ये होगा अपन कोई भी कंसेप्ट लगाए, गारंटी यहाँ पर ये देखो ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताया मैंने आपको, ये वाला sigma of T dot A बहुत इंपॉर्टेंट है, हर Pulley problem में यही काम आता है।